जी हाँ दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपके अपने YouTube channel education with Dil Mohammad में। दोस्तों, फिजिकल एजुकेशन में twenty MCQs test series first आज हम लोग अध्ययन करेंगे और इसका रिवीजन भी करेंगे, जो UP LTgrade और tgt pgt और शारीरिक शिक्षा के कॉम्पिटिटिव एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है। तो दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट है कि यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि नेक्स्ट आने वाले वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। तो आइए दोस्तों, शुरू करते हैं वीडियो। दोस्तों, क्वेश्चन है, किसने शारीरिक शिक्षा को इस प्रकार परिभाषित किया है कि शारीरिक शिक्षा बच्चे के समग्र व्यक्तित्व का विकास और शरीर, मस्तिष्क व आत्मा में इसकी संपूर्ति और पूर्णतः के लिए शारीरिक गतिविधियों के माध्यम से दी गई शिक्षा है। तो दोस्तों, यह परिभाषा जेपी थॉमस द्वारा दी गई थी, इसलिए हमारा सी ऑप्शन राइट है, सी ऑप्शन हमारा राइट है। उसके बाद साथियों नेक्स्ट है क्वेश्चन हमारा, भारत सरकार द्वारा वर्ष उन्नीस सौ तिरपन में स्वीकृत निम्नलिखित में से कौन सी पहली कोचिंग योजना है? तो इसका साथियों राइट उत्तर हो जाता है राजकुमारी अमृत कौर, ए ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है। और दोस्तों इसके साथ ही साथ आपको मैं बताता चलूं कि भारत सरकार ने राजकुमारी अमृत कौर कोचिंग योजना के लिए पचहत्तर हजार रुपये की राशि मंजूर की और उसे सितंबर उन्नीस सौ तिरपन, उन्नीस सौ तिरपन में शुरू किया गया। इस योजना के पहले चार वर्षों उन्नीस सौ तिरपन चौवन के दौरान इसमें एथलेटिक्स, हॉकी, टेबल टेनिस आदि के लिए कोचिंग देने के लिए एक विदेशी कोच और चार भारतीय कोच की सेवाएं ली गई थी। तो दोस्तों ये राजकुमारी अमृत कौर जो कोचिंग संस्थान है इसके बारे में कुछ जानकारी थी। तो अगला साथियों क्वेश्चन है, अमेरिका के डे, डेरिल सीडेनटाफ द्वारा विकसित बाल, बाल खेल शिक्षा के उद्देश्यों में निम्नलिखित में से क्या नहीं था? तो क्वेश्चन है साथियों, अमेरिका के डेरिल सीडेनटाफ द्वारा विकसित बाल खेल शिक्षा के उद्देश्यों में निम्नलिखित में से क्या नहीं था? तो दोस्तों नहीं वाला जो भी क्वेश्चन आता है तो उसमें आप नहीं को हटा दिया करें। इस तरह के क्वेश्चन साथियों ये घुमाने वाला क्वेश्चन है, तो इस नहीं को हटा करके उसके बारे में आप सोचिए। अमेरिका के डेरिल सीडेनटाप द्वारा विकसित बाल खेल शिक्षा के उद्देश्यों में निम्नलिखित में से क्या था? तो साथियों अब आपको जो है ये क्वेश्चन जो है बनाने में जो है आसानी होगी। तो इसमें जो है साथियों सक्षम, साक्षर, उत्साही के खेल प्रेमी, ये तीनों थे।
और स्वास्थ्यता नहीं था, यानी ए ऑप्शन भी थे, साक्षर भी थे, उत्साही खेल प्रेमी थे, लेकिन स्वास्थ्यता नहीं था। तो इसमें नहीं है पूछ रहा है, नहीं था तो नहीं था में स्वास्थ्यता हमारा सही हो जाएगा। इसलिए साथियों इसका राइट उत्तर हो जाता है हमारा डी ऑप्शन स्वास्थ्यता। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, सर जॉन मार्शल के अनुसार मोहनजोदड़ो में प्राप्त नर देवता की मूर्ति है। तो इसमें साथियों इसका राइट उत्तर है, इसका राइट उत्तर साथियों हो जाता है सर जॉन मार्शल के अनुसार मोहनजोदड़ो में प्राप्त नर देवता की मूर्ति त्रिमुखी, यानी हमारा बी ऑप्शन सही है, त्रिमुखी जो है राइट उत्तर हो जाएगा इसका। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत में कितने शारीरिक शिक्षा संस्थान थे? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है साथियों। उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत में कितने शारीरिक शिक्षा, यानी आज़ादी से पहले की पूछ रहा है कि शारीरिक शिक्षा में कितने संस्थान थे, तो इसका साथियों राइट उत्तर हो जाता है चार, यानी कि बी ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है। उसके बाद साथियों इसके बारे में कुछ चर्चा करते हैं। उन्नीस सौ सैंतालीस से पहले भारत में चार शारीरिक शिक्षा संस्थान थे। स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद शारीरिक शिक्षा और खेलों के विकास के लिए भारत सरकार ने मानव संसाधन विकास मंत्रालय ने सन 1950 में शारीरिक शिक्षा मनोरंजन के लिए केंद्रीय परामर्श एवं उन्नीस सौ चौवन में अखिल भारतीय खेल सलाहकार बोर्ड की स्थापना की। तो साथियों ये कुछ जानकारी थी। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, यूनान में शारीरिक शिक्षा के इतिहास को चार कालों में विभाजित किया गया है। ये हैं स्पार्टा काल और प्रारंभिक ऐतिहासिक काल और होमेरिक काल और स्वर्ण काल। तो समय काल को ध्यान में रखकर क्रमानुसार व्यवस्थित कीजिए और सही विकल्प चुनिए। तो इसमें साथियों ऑप्शन दिया हुआ है, तो इसमें पहला जो है इसको हमें क्या करना है, क्रमानुसार लगाना है। तो हेमरिक काल पहले हो जाएगा, उसके बाद स्पार्टा काल हो जाएगा, उसके बाद साथियों प्रारंभिक एथेंस काल हो जाएगा, उसके बाद स्वर्ण काल हो जाएगा, यानी सी ए बी डी। तो हमारा C A B D option साथियों पहले हेमरिक काल हो जाएगा एक नंबर में, उसके बाद साथियों स्पार्टा काल हो जाएगा दो नंबर में, उसके बाद तीसरा हो जाएगा प्रारंभिक एथेंसिक काल और चौथा है हमारा स्वर्ण काल। ये हमारे हो जाएंगे। इसलिए साथियों इसमें देखेंगे हमारा कि कौन से ऑप्शन मिल रहे हैं, तो सी ए बी डी ये हमारा क्रम वाइज है, इसलिए हमारा बी ऑप्शन इसका राइट विकल्प हो जाएगा, बी ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा कार्यक्रम के लिए आवंटित समय किसके अनुमो अनुलोमतः अनुपादित होता है? तो सारी साथियों इसका राइट उत्तर हो जाएगा, इसका राइट उत्तर हो जाएगा कार्यक्रम की विषय वस्तु। राइट उत्तर है बी ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है। उसके बाद साथियों नेक्स्ट नेक्स्ट क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा का क्या उद्देश्य है? बहुत इजी क्वेश्चन है। तो इसमें साथियों व्यक्ति का संपूर्ण विकास, ये हमारा बी ऑप्शन राइट है, व्यक्ति का संपूर्ण विकास। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं, शारीरिक शिक्षा का मूल तत्व क्या है? ये साथियों बहुत ही इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है कि शारीरिक शिक्षा का मूल तत्व क्या है। तो साथियों इसका राइट उत्तर हो जाता है शारीरिक गतिविधि, शारीरिक शिक्षा का मूल तत्व है। तो हमारा ये सी ऑप्शन राइट उत्तर हो जाएगा। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ के अनुसार जुलाई 2019 तक एक अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच की अवधि कितनी होती है? तो साथियों जुलाई 2019 तक अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ के अनुसार हॉकी मैच की अवधि पूछ रहा है। तो इसका साथियों डी ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है, 60 मिनट। पहले ज़्यादा था, 70 मिनट था, लेकिन अब 60 मिनट हो गया है। तो इसके बारे में कुछ व्याख्या देख लेते हैं। अंतर्राष्ट्रीय हॉकी संघ के अनुसार जुलाई 2019 तक एक अंतर्राष्ट्रीय हॉकी मैच की अवधि 60 मिनट होती है। हॉकी इंडिया लीग में सबक लेते हुए अंतर्राष्ट्रीय हॉकी महासंघ ने मैच प्रारूप में महत्वपूर्ण बदलाव करने का फैसला किया और नए प्रारूप के तहत इस हॉकी मैच 15 मिनट के दो हाफ के बजाय पंद्रह मिनट सॉरी पैंतीस मिनट के दो हाफ के बजाय पंद्रह मिनट के चार क्वार्टर खेले जाएंगे। पंद्रह चौका साठ, यानी कि साठ मिनट साथियों इसका राइट उत्तर है। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, क्वेश्चन नंबर तेरह है साथियों। इसमें दिया हुआ है निम्न इनमें से किसने कहा था, परिभाषा है शारीरिक शिक्षा शिक्षा का एक अभिन्न अंग है। तो शारीरिक शिक्षा शिक्षा का एक अभिन्न अंग है साथियों किसने कहा था? तो चार्ल्स बूचर ने कहा था। इसका राइट उत्तर हो जाता है हमारा चार्ल्स बूचर। शारीरिक विकास, गामक विकास, मानसिक विकास, सामाजिक विकास, शारीरिक शिक्षा के निम्न उद्देश्य बताए हैं चार्ल्स बूचर ने। तो इसमें शारीरिक शिक्षा एक का एक अभिन्न अंग है, तो इसका राइट उत्तर हो जाता है चार्ल्स बूचर, बी ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है। उसके बाद अगला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा शारीरिक शिक्षा के दायरे में नहीं आता है? अब यहाँ हमें देखना है नहीं आएगा पूछ रहा है, तो इसमें नहीं को हटा करके आप देखिए कि फिटनेस और मनोरंजन कार्यक्रम क्या होता है साथियों, ये शारीरिक शिक्षा के दायरे में आएगा। उसके बाद सेवा कार्यक्रम ये भी हमारा शारीरिक शिक्षा के दायरे में आएगा, और स्वच्छता कार्यक्रम ये हमारा शारीरिक शिक्षा के दायरे में नहीं आएगा, इसलिए हमारा राइट उत्तर सी है। और इंट्राम्यूरल और एक्स्ट्रा म्यूरल प्रोग्राम ये भी हमारा शारीरिक शिक्षा के दायरे में आएगा। और इस क्वेश्चन में पूछ रहा है कि शारीरिक शिक्षा के दायरे में नहीं आएगा, तो सबसे पहले आपको नहीं को हटा करके देखेंगे कौन कौन सा जो है शारीरिक शिक्षा के दायरे में आएगा, और जो नहीं आएगा वही हमारा सही ऑप्शन होगा। इसमें हम लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, इसलिए इसका राइट उत्तर हमारा सी है, स्वच्छता कार्यक्रम होता है जो शारीरिक शिक्षा के दायरे में नहीं आता है। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, जेसी फियरिंग विलियम्स के अनुसार, ये शारीरिक शिक्षा के परिभाषा दिया है इन्होंने, जेसी फेयरिंग विलियम्स के अनुसार शारीरिक शिक्षा को उन व्यक्तियों की शारीरिक गतिविधियों के योग के रूप में परिभाषित किया गया था जिन्हें खाली स्थान के रूप में चुना गया। तो इसका राइट उत्तर साथियों, इसका राइट उत्तर क्या होगा साथियों? इसका राइट उत्तर हो जाएगा वांछित परिणाम, यानी हमारा डी ऑप्शन सही है, वांछित परिणाम फेयरिंग विलियम्स के अनुसार है, ये डी ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है। उसके बाद साथियों अगला क्वेश्चन है, शारीरिक शिक्षा किसने शुरू की? तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है साथियों, शारीरिक शिक्षा किसने शुरू की? तो शारीरिक शिक्षा फ्रेडरिक जॉन ने शुरू की, फ्रेडरिक जॉन ने इसको शुरू किया था, हमारा बी ऑप्शन राइट उत्तर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है, स्नाइपस का साई में विलय कब हुआ? स्नाइपस का साई में विलय के बारे में पूछ रहा साथियों, तो इसका राइट उत्तर हमारा हो जाता है बी ऑप्शन, उन्नीस सौ सत्तासी में हुआ था। स्नाइपस का साई में विलय हुआ था उन्नीस सौ सत्तासी ईस्वी में। तो इसमें एक मई उन्नीस सौ सत्तासी को शारीरिक शिक्षा और खेल राष्ट्रीय संस्थान को साई के साथ विलय कर लिया गया था। और उसके बाद नेताजी सुभाष चंद्र राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला और उनके सहयोगी केंद्र भोपाल, बेंगलौर, कोलकाता और गांधीनगर में इसके उपकेंद्र हैं। उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, एल सी पी ई ग्वालियर के संस्थापक प्राचार्य थे। तो लक्ष्मीबाई कॉलेज physical education के बारे में पूछ रहा है साथियों, L P L L C P E यानी कि लक्ष्मीबाई कॉलेज physical education के प्रथम संस्थापक या आचार्य या प्राचार्य जो भी हो, तो साथियों इसमें पूछ रहा है, तो इसका साथियों राइट उत्तर हमारा हो जाता है पीएम जोसेफ।
ए ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है। तो Lakshmibai college physical education Gwalior में स्थित है। इसकी स्थापना 11 अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन में की गई। कब की गई साथियों? 11 अगस्त 11 अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन। तो ये कभी कभी आपसे ये भी पूछ सकता है, रानी लक्ष्मीबाई कॉलेज physical education की स्थापना की कब की गई? 11 अगस्त उन्नीस सौ सत्तावन को की गई। और भारत के शिक्षाविद प्रोफेसर पीएम जोसेफ ग्वालियर के संस्थापक आचार्य थे। तो साथियों, इसके बाद अगला क्वेश्चन है, वाईएमसीए की स्थापना कब हुई थी? वाईएमसीए की स्थापना, ये साथियों वाईएमसीए की स्थापना एससी बैंक द्वारा 1920 मद्रास चेन्नई में की गई थी। और इस संस्थान के तीन प्रकार के प्रशिक्षण दिए जाते थे। तो आपको पता होगा इसका बी ऑप्शन राइट उत्तर है 1920। और कहाँ पे हुई थी? मद्रास चेन्नई में। और तीन प्रकार के प्रशिक्षण कौन कौन से दिए जाते हैं? शारीरिक शिक्षा में डिप्लोमा और राजकीय प्रमाण पत्र निम्न श्रेणी और राजकीय प्रमाण पत्र उच्च श्रेणी। तो उसके बाद है साथियों अगला क्वेश्चन है, डिडास्केलियस प्राचीन यूनान के प्रसिद्ध था एक संगीत विद्यालय के रूप में और एक स्टेडियम के रूप में, एक कुश्ती के स्कूल के रूप में, एक तैराकी पूल के रूप में। तो साथियों इसका राइट उत्तर हमारा हो जाता है एक संगीत विद्यालय के रूप में था डिडास्केलियस। ये ऑप्शन हमारा राइट उत्तर है। उसके बाद साथियों अगला है, राजकुमारी अमृत कौर किस खेल की प्रसिद्ध खिलाड़ी थीं? राजकुमारी अमृत कौर के बारे में पूछ रहा है। तो इस साथ साथियों टेनिस की खिलाड़ी थी। डी ऑप्शन राइट उत्तर है, राजकुमारी अमृत कौर टेनिस की खिलाड़ी थी। और साथियों राजकुमारी अमृत कौर स्वतंत्र भारत की 10 वर्षों तक स्वास्थ्य मंत्री थी। और राजकुमारी को टेनिस खेलने का बड़ा शौक था, कई बार टेनिस में चैंपियनशिप भी जीती हैं। तो उसके बाद साथियों नेक्स्ट क्वेश्चन है, कौन सा काल प्राचीन भारतवर्ष में वैदिक काल माना गया है? तो साथियों इसका राइट उत्तर हो जाता है 2500 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी पूर्व, यानी हमारा बी ऑप्शन राइट उत्तर है। उसके बाद साथियों प्राचीन भारत में वैदिक काल 2500 ईस्वी पूर्व से 600 ईस्वी पूर्व माना गया है। यह युद्ध का उद्भव सिंधु घाटी सभ्यता के बाद हुआ।
और साथ साथियों, इस काल में भारतीय समाज ने जीवन के सभी क्षेत्रों में चारों ओर उन्नति की। वैदिक सभ्यता का आदि ग्रंथ ऋग्वेद, यानी वैदिक सभ्यता का जो ग्रंथ है वो ऋग्वेद है, तथा उसके तीनों वेद सामवेद, यजुर्वेद तथा उपनिषद एवं ब्राह्मण ग्रंथ आदि महत्वपूर्ण वैदिक संगीता संहिता इस बात का साक्षी है कि तत्काल समाज सभी दृष्टिकोणों से एक संतुलित व सभ्य समाज था। तो साथियों, ये कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो साथियों, मैं आप लोगों को बताना चाहूँगा कि मेरे द्वारा अगर कोई क्वेश्चन में गलती होती है तो आप उसको कमेंट करके ज़रूर बताइए, उसका सुधार किया जाएगा। तो इसी के साथ साथियों, आपसे उम्मीद करता हूं कि ये वीडियो आपको पसंद आया होगा, और वीडियो यदि पसंद आए तो आप जो है हमारे चैनल को लाइक और शेयर ज़रूर करें। इसी के साथ साथियों, जय हिंद, जय भारत।